दोस्तो बिग बॉस 13 का सोमवार को हुआ एपिसोड काफी बोरिंग बोरिंग रहा और दर्शकों को खासा पसंद नहीं आया आपको बता दे टीरपी की रेस में मंडे जगा बनाने में काम्याब नहीं रहा क्योंकि दोस्तो घर में कुछ वाइल काड एंट्री हुई और कहीं न कहीं विशाल आदिते सिंग को गेम प्लान अब कुछ अलग ही देखतवाब बन रहा है इससे साफ पता लगता है कि विशाल इस शो में आके तक जाने वाले हैं वहीं दूसरी तरफ शो में नज़र डाली गई पारज शाबडा के क्वालिटी चेक पर जहां शनिवार को सल्मान ने उनको मूट से तो कुछ नहीं कहा लेकिन काफी दफ़ा इशारों इशारों में कह दिया अब बाकी की क्वालिटी चेक कराने के लिए शलमान खान ने वाइल कार्ड कंटेस्टन को ही लगता है चुना है क्योंकि शैफाली बगगा और अरान खान ने आते ही पारज शाबडा को क्वालिटी चेक कराई और उन्हें बहुती ज़्यादा गलत इंसान बताया शेफ वाली ने तो ये तक कह दिया कि मैं तुमसे नफरत करने लगी थी खैर इसी दोरान हमें उस एपिसोड में देखने को मिला कि कुछ अलग ही गेम खेलने आई है मधुरिमा तुली ये जो वाइल काड एंट्री है काफ़े इंट्रेस्टिंग लग रही है और आने वाले टाइम पे दर्शे को कुरी जाएगी भी खैर आज के एपिसोड के बात कर लेते हैं सोमवार की बोर्ये दूर करने के लिए एक बार फिर से मंगलवार को टॉपिक बनेंगे आसीम सिधार जो की शो की टीयारपी के प्रमुक कारण है जैसा कि हमने सोमवार को भी देखा तक कि जहां आसीम बैट कर प्लान कर रहे हैं कि अगर राशन नहीं आता है तो कप्ताने बाइक आट कर दी जाएगी अब आसीम ने अपनी एक अलगी नई टीम खड़ी कर ली है जिसमे रशमी देखाई भी कहीं न कहीं शामिल है और अब अरहान मी शायद वहाँ पे शामिल हो जाएं आज के एपिसोड में देखने को मिलेगा जहां सिधार शुकला मौनिंग में टीम बनाने को कहने को नजर आएंगे लेकिन रशमी कहेगी कि चायपती नहीं है दो डब्य होने के बाद भी रशमी कहेगी कि मैं चाय कैसे बनाओ तो वहाँ पर सिधार कहेंगे कि एक पूरे ड अब काफी नहीं होगा तो सिधार कहेंगे जो बनती है वो बना लो ऐसे में रशमी चाय बनाने से मना कर देगी तो वहीं पर आसिम रिया सिधार शुकला पर रशमी का साथ देते वे सपोर्ट करेंगे और उन्हें कहेंगे कि भाई दो जनों की गलती की कारण तू पूरे घ अब वो आसिम का हाथ पकड़ की चलने की कोशिश कर रही है वाइल कार्ड एंट्रिस से कई लोगों में बेहिसाब जोश आया है अब उन्हें गलत दिशा में लेकर जाता है या सही देखना बहुत ही दिल्चस्प होगा खेल लड़की के तौर पर पारश शाबड़ा बनी ह जानते हैं वो दिमाग तो खूम लगाते हैं तो कहीं ना कहीं वो गलत साबित हो ही जाते हैं और बाते उन पर ही भारी पर जाती है इसलिए आज होगा नॉमिनेशन टास्क जहां पर पूरी पावर दी जाएगी गर के सबसे समझदार कप्तान यानि के सिदार शुकला को जह आपर वो दोस्तो आरती सिंग को भी सेफ करेंगे और पारश शाबडा को नॉमिनेट ऐसे में बहुत ही बड़ा जटका लगने वाला है वहीं दोस्तों आपको बता दे रश्मी देसाई को भी आज की एपिसोड में वो नॉमिनेट करने वाले हैं खेर देखना होगा कि आसी सिधार्ट गिम्स में उनका साथ देंगे लेकिन आज सबी खड़े सदश्यों में से सिधार्ट बहुत ज़्यादा टफ और बहुत ज़्यादा डेरिंग यहाँ पर निर्डने लेने वाले हैं खेर इसके बाद सिधार्ट पर साइड इफेक्ट देखने को जरू मिलेंगे काफी ज़्यादा ओपनली बात करेंगे विशाल आदिति सिंग और कहेंगे पारस तो कहीं हो गया है सिधायत के बीछे तुझे रियल वाला पारस बनकर सामने आना पड़ेगा कहीं न कहीं पारस के जवाज लगी है नॉमिनेट होकर उस घाव को पूरी तरीके से नमक निच प्लेयब करते हुए दिखाई देंगे को और तलब है नॉमिनेशन में आने के बाद शेयनास गिल सिधार शुकला से काफी जाता खफा हो जाएंगी कि उन्हें बिल्कुल में पसंद नहीं आएगा कि सिधार ने किस प्रकार से पारस को नॉमिनेट कर दिया है खेर शेयनास तो इस सफता के लिए पहले सही सेफ है क्योंकि बिग बॉस में सबसे ज्यादा एक्टेंट करने का जो वोटिंग था वो सब ज्यादा घरवालों ने शेयनास को ही दिया इसलिए शेयनास सेफ है तो दोस्तो पारस शाबड़ा अब एक बार फिर से सिधारत की खिलाफ नजर बताएं और सब्सक्राइब करें दोस्तों खेलो खेलो ताकि आने वाली अपडेट आप तक पहुंचे सबसे पहले